Lakhisarai जिले में किसान अब कम समय में ज़्यादा मुनाफा देने वाले फसलों की खेती को ज़्यादा तरजीह देने लगे हैं। इससे लोगों को स्वास्थ्य का भी लाभ होता है और किसानों को ज़्यादा मुनाफा भी होता है। नेनुआ भी इसी तरह की एक फसल है। इसकी खेती कर जिले के किशनपुर के किसान अनिल सिंह ने बताया कि उन्होंने नेनुआ की खेती मात्र चार से पाँच महीने में की और उनको अच्छा खासा मुनाफा हो रहा है। नेनुआ खाने से एनीमिया यानी खून की कमी की समस्या को भी दूर किया जा सकता है और इसमें बढ़िया मात्रा में प्रोटीन होने के वजह से इसकी सब्जी को लेकर बाजार में अक्सर डिमांड बनी रहती है। लगातार जिले के जो किसान हैं वो सब्जी की खेती की ओर अग्रसर हो रहे हैं, जिसको लेकर बहुत सारी ऐसी सब्जियां हैं, कद्दू, भिंडी इत्यादि जो जिसकी खेती कर किसान अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं। तो इस संबंध में नेनुआ की खेती के संबंध में अनिल सिंह क्या कहते हैं, आइए सुनते हैं।
जी क्या नाम हुआ आपका और कितने दिनों से ये खेती कर रहे हैं?
हम एक बीघा में लगाए हैं।
हाँ,
इससे मुनाफा एक लाख रुपया हुआ है।
एक बीघा में एक लाख रुपया मुनाफा,
मुनाफा हाँ एक लाख।
सिर्फ नेनुआ से।
नेनुआ खाली।
और कब लगाए थे इसको आप?
इसको मार्च में।
मार्च में लगाए थे और ये अगस्त चल रहा है।
हाँ। अगस्त।
मात्र चार से पाँच महीना में एक लाख रुपया कमा लिए।
चार चार पाँच महीना बस एक लाख रुपया।
हाँ, तो सालाना अगर बात किया जाए तो सिर्फ सब्जी से आप कितना कमा लेते हैं?
हम्म। सब्जी से सालाना हो जाएगा तो सालों भर सब्जी लगाएंगे तो चार लाख रुपया।
चार लाख रुपया आप कमा लेते हैं सालाना सिर्फ सब्जी बेचकर।
हाँ हाँ।
तो ये नेनुआ की जो खेती है इसमें प्रत्येक दिन आप कितना नेनुआ तोड़ लेते हैं?
सब्जी कम से कम डेढ़ मन दो मन तोड़ लेते हैं रोज एक दिन गमा के
रोज? एक दिन गमा के डेढ़ डेढ़ से दो मन आप नेनुआ तोड़ लेते हैं। तो व्यापारी आपका यहीं पे आ जाता है कि आप बाजार जाते हैं?
तोड़ लेते हैं। Lakhisarai आड़त में जाते हैं।
अच्छा, Lakhisarai बाजार जाते हैं। अब वहाँ पे कैसे रेट चलता है आपका सब्जी का?
रेट तो चालीसों बिका, पैंतीसों बिका, तीसों बिका, बीसों बिका, हाँ शुरू चालीस से भाव से चल रहा है।
मतलब शुरू से ही चालीस भाव से ही आपका चल रहा है। हाँ, सुन रहे थे प्रगतिशील किसान अनिल कुमार सिंह जी को, जो देख सकते हैं कि इन्होंने काफ़ी अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं।
हम्म।
Local18 से Lakhisarai से जितेंद्र कुमार झा की रिपोर्ट।